और दोस्तों नमस्ते दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी छोटे बड़े लोगों का स्वागात हैं आज मैं दोस्तों सिमला मेर्च और आलो की सब्जी बना के आपकी दिखाऊंगी ये मेरे मसाली हैं दोस्तों ये मैंने प्याज कट करके रखे हैं ये मेरे टमाटर प्यूरी हैं दोस्तों ये मेरे तेल है ये मेरे सिमला मिर्ची हैं कट करके रखे हैं मैंने ये आलू मैंने कट करके रखे हैं पहले से गई जाउन करके रखा हैं ये मैंने पतेला रख दिया है चलो पतेला गरम हो गया है मैं इसमें तेल डाल दूँगी दोस्तों तेल गरम हो चुका है दोस्तों मैं इसमें जीरा डाल दूँगी अजेरा अच्छा व्यत्तर चाटर आए यह मैं जिंजर गाली चौक कर की रखे इसको मैं डाल दूँगी और अच्छे नार से जीर गाली को मैंने जो प्याओ कट करके रखे तक नो हमें प्याओ आसे डाल देंगे त्याज को वाम अच्छी तरह से बून लेंगे, जिंजर गाली को और त्याज को वाम अच्छी तरह से बून लेंगे, आप लोग देख सकते हो ब्राउन हो गया है, चलो मैं इसमें टमाटर डाल लेती हूँ, थोड़ो पकने के लिए छोड़ देंगे टमाटर को, चलो टमाटर अच्छी तरह से गल गए हैं, मैं थोड़ो इसमें मसाला डाल लेती हूँ, चलो हम इसमें हल्दी पौडर डाल लेते हैं फेले, चलो हम इसमें सोल्ट डाल देंगे, चलो हम इसमें धनिया जीरा डाल लेते ह चलो इसको मिक्स कर लीते हैं अच्छी तरह से मसाला अच्छी तरह से पप जाएगा जो आलू मैंने कट करके रखे दें उनको भी मैं डाल लूगी फोड़ा मैं बून लूगी पहले आलू को सब्जी का स्वाद अच्छा आता है पहले आलू को बून लेगे हम रखाने में भी थोड़ा किस्वी लगते है थोड़ा आलू को अच्छी तरह से हम बून लेगे चलो हम थोड़ा इसमें रेड चिली डाल लेते हैं यह बहुत दिखी है शिली मैं थोड़ा ही डालूगी जो सिमला मिर्च हमने कट करके रखे थी उसको हम डाल लेंगे यहने दो आप लोग देख सकते हो तो सिमला मुटई मुटई मूटई कट करके रखे हैं आप आपनी रिसाव से कट कर सकते हो यह यह से कोई दिकत नहीं आप लोगों को जैसा पसंद है वेशा कट कर सकते हूं चलो मैं इसको मिक्स कर लेती हूं अच्छी तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है चलो हम आप ड़कन लगा लेते हैं बाद में आप से मिलती हूं चलो जब तक हमारी सब्जी पकती हैं तब था मैं थोड़ा दन्या कट कर लूँगी चलो हम कटोरी में रख लेते हैं सब दन्या इसी तरह चलो सब्जी को चक कर लेते हैं सब्जी अच्छी से हो गई है हमारी चलो मैं थोड़ा इसमें दन्या पता डाल दूगे बाद में अच्छा रहता है दन्या पता डाल न दन्या वेसे गल जाएगा सब्जी अमारी बनके रेड़ी हो गई हैं सिम्बला मेट चवर आलो की सब्जी बहुत अच्छी होती हैं आप लोग देख सकते हो कितनी अच्छी बनी हैं आप लोग इसको रोटी के साथ भी खा सक सकते हो और राइस के साथ भी खा सकते हो जटबट बनने वाली रसी और यलती भी हैं चलो मैं आप इसको कटोड़ी में सजा देती हूं चलो आप बॉल में रख देंगी इसको मैं आप लोगों के लिए इसको बॉल में रख लेती हूं इतनी ला जब आप देखने में हैं दोस्तों सब्जी उतनी खाने में भी उतनी स्वाध हैं दोस्तों मैंने इस सब्जी कटोड़ी में रख दी हैं आप लोग देख सकते हो बहुत अच्छी सब्जी बनी हैं आप लोग भी आपने गर में जुरूर टरह करना बहुत अच्छ के सबजी हैं कि अबाव थिलती भी होती है अपने गर में जुरूर बनाना अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो कमेन भी जुरूर बताना आपको नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए भाई भाई टेक अर अपना खया रखना हपनों का खया रखना